कि अबी निगें अच्छी अबी मॉर्निंग से दुपहर की बीच का ताइम हो रहा है तो सारा सूबा का जिता भी काम वाम होता ना वो सारा कुछ हो गया है जैसे की साफ सपाई तूजा पाइब अब्स मेरा नाश्ता नहीं हुआ तो आज ना मैं अभी देको नाश्ता यू ब और इधर इंड़क्शन पर मैंने चावल भी चढ़ा दिया है तो आज एक साथ में लंच एंड ब्रिक्पास्ट दोनों बना रही हूँ बडता क्यों गड़क्त रहें हूँ सुथार करें जब तक हजब में अफने साथ मीटिंग रहांगे को आ हैं। आज पूजा पाथ किया और इससा कोशुचर छोड़ा देती उने तो फिर चावल जलने का डर रहता है। पर मैंने Bluetooth लगा लिया था, मैंने सचा की जब काम करते, अपना झुछ भी वीडियो देखती रहती हूं जब कुकर की CT पे करम आती है तो, फुन से कुछ सुना ही नहीं रहता है तो चलो फिर आप बने रहो मेरे ब्लॉग में और देखते हैं कैसे क्या बनता है और मैंने इसे बेशन में बॉइल्ड आलू मैंने अइरेक्ट किया था और प्याज, टमाटर, दो हरी मिर्च, जीरा और बाची थोड़े-थोड़े सुखे मसाले टेस्ट अफ़रिंग नमक डा तो आप बने रहो मेरे ब्लॉग में तो अब जब तक उधर दोनों गैस मेरे आउन हैं यहां पर फटा-फट से मैं मसाले प्रिपेर कर लेती हूँ तो मसाले में लसन की मातरा अज़ जादा होगी यूकि चने छोले यह सब में लसन और प्यास ज्यादा डलता है तो यहां प लसन को भी चीलती वी जा रही हूँ और मसाले में मैं बताऊंगी आगे आपको क्या डल रहा है और यहां पर एक चीला मेरे रेडी हो गया है अब मैं दूसरा भी बना लूँगी और टोटल तीन चीले बनेंगे इस बैटर में तो डेड़ मैं खालूंगी डेड़ हस्बंड खालेंगे क्योंकि एक ही बहुत जादा हेवी हो जाता है और दो खानी की तो मतलब हीमत ही नहीं होती कि दो खा पाऊंगी और अगर दो खा लिया तो फिर लंच का तो भूली जाओ कि आप लंच भी कर पाऊंगे इसलिए फिर मैंने डेड़ करके खाली है यहां पर देखो अधरक मिर्च और प्यास डाल दिया मैंने एक बड़ा सा और यहां पर एक से दो डाल चीनी का टुकड़ा मैंने डाला है और थोड़ा सा जीरा डाल के इसमें थोड़ा सा पानी आइड करके बस इसका एक पेस्ट हम लोग रेड़ी कर लेंगे यहां पर मैंने मसला रेड़ी नहीं किया है दही के साथ आज मैंने चाय नहीं बनाई क्योंकि चाय मैंने सुबब पी ली थी इसलिए मैंने चाय सक्पित कर दिया और यहां पर दही के साथ ही क्षे लिए बेच्छी लगती है और बेट की हालत देखो कपड़े कितने फैले हुए सारे धूले हुए कपड़े बस उठा कर मैंने रख दिया है क्योंकि आप मौसम देख सकते हो मौसम अभी ऐसा हो रखा ना कि आप मैंंतə है है मतलब दो दुल दिनन से तो बारिष जी हो रही है कंटिनियो बारिश हो रही है तो इसे वाज़े से üst पीदधा थो thereafter कर दोच writer तो काफी टेस्टी बनिए यह आलू बगरा डाल दोना तो और जाथा टेस्टी लगती जितनी भी वेजिस आप जाथा एड़ करोगे ना उससे जाथा ही टेस्टी हो जाती है तो चलो मैं खाल लेती हूँ ज्यादा बाते नहीं करती हूँ मस्टर्ड गाली करने के बाद लिया है एप सबजी को बनाने के लिए लिए मस्टर्ड की मांसाले की कौनिटिटी साथ खूआ है था अच्छिय लगती्यादा और इतने दिर में मेरे कुकर का प्रेशर भी निकल गया था तो देखो मैंने तीन आलू भी इसमें डाल दिये थे क्योंकि सिफ चने मुझे नहीं अच्छ लगते हैं मैं इसमें आलू डाल कर बनाती हो तो उसे आप रोटी के साथ भी फिर खाओगे न तो अच्छी लगेगी जितने चावल और रोटी के साथ लगता है उतना ही खाते हैं अब यहां पे हमने प्यास को थोड़ा से ट्रांसलोसन होने के बाद जो पेस्ट बना कर रखा था लसन अद्रक का वो डाल दिया है बाकी फिर सुके सुके मसाले डाल दिया है मैंने लाल मिर्श पाउडर डाला ह किचन किंग और थोड़ा सा गरा मसाला पाउडर बस यही चार चीज़े हम मेरी सभी सबजियों में जाती हैं तो इन सब को भी अच्छे से भून लेंगे और यहां पे हल्दी मैं सोच ले थी कि क्या चीज रहे गया फिर मुझे याद है कि अच्छा हल्दी रहे तो फिर मैं नमक भी अड़िया है और जब चनि में वह पाइल के थे उसमें थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा नमक डाला था ताकि चनि में अच्छे से मतलब नमख चला जा जाए ऐसा नहों कि फिर सिफ मसाले में नमक लग रहा हो और चनि में नमक ना लगे उसके बाद मैं यहां पर अब जैसे आलू अगर भी डाला है तो इसी हिसाब से नमक हमने उसी टाइम एड़ कर दिया था इसलिए मैंने थोड़ी सी क्वंटिटी बढ़ा कर नमक डाले थी क्योंकि चने में सदा मैंने नहीं डाले थे अब साथ ही साथ मैंने यहां पे चने भी निकाल लिया है पहरे मैं मसाली वाली भी अच्छी लगती है अगर पूरी पराथे के साथ आप खा रहे हो तो लेकिन राइस वगरा के साथ खाना है तो फिर ग्रेवी वाली ही जाएगी तो यहां पे अब मैंने जरूवत थी उतना मैंने पानी आड़ कर दिया है अब इसे हम लोग ढख देंगे और सबसी बनती लेकिन आप हालत देख सकते हो कैसी हो जाती है तो फटा फट से मैंने कपड़ा लिया और यहां पे गैस और स्लैब को मैंने साफ कर दिया है किचन में मैं सफैला रहता है तो बहुत जाता फिर मनी ही नहीं करता काम करने का उदर राइस भी मेरे हो गए थे तो व दिन दाल चावल यह सारी चीज़ें बनती है ना उस दिन बरतन भी बहुत जादा होते है और जिस दिन एक सबसी बनती है उस दिन उतनी जदर टेंशन नहीं रहती है कि चलो मसाले वाली सबजी है ग्रेवी वाली सबजी है तो वह हो जाएगी और प्लस रात की भी जाती हूँ तो अपना सारा काम निपटा कर ही किचन से निकलती हूँ चाहे मुझे एक घंटे लगे दो घंटे लगे तीन घंटे लगे मैं नौन स्टॉप फिर लग जाती हूँ अपने कामों में उससे बाद के लिए नहीं टालती हूँ और एक साथ मल्टी टास्किंग करन वो तो हम housewife के मतलब हाथों में talent है आप समझ सकते हो कि हम लोग एक साथ बहुत सारे multitasking कर सकते हैं तो यहां पर अभी सभी बरतनों को एक एक करके मैंने wash कर लिया है और यह वाली जो ribbon है मैंने लगाई यह rubber band है कैसा लग रहा है आपको मुझे जरूर बताना यह हमारे यह Disneyland लगा हुआ था तो मैंने ले लिया था और काफी अच्छा भी लगता है पीछे सा अच्छा लुकाता है अगर simple भी आप चोटी बना रहे हैं जैसे कि अभी मैंने बना रखा है और फटा फट से मैंने सदेखो सारे बरतन भी वाश कर लिया अपको कर वगरा रह अब बाद में क्या है लंच करने के बाद जितने भी प्लेटे वगरा होंगी बस वही होंगी में में बरतन तो आपके दूल गए और कढ़ाई अगर दोनी रहेगी तो फिर रात में धोंगी क्योंकि अभी तो सब्जी है उसमें और यहां पर आप देख सकते हो सब्जी मेरी करने के बाद मैंने बैलकनी का गेट खोला बाहर देखा थोड़ी अभी अभी इसी स्कृष तक पहुची है थोड़ी कसर और बाती रही तो उसके बाद यह हो रहा है शाम का टाइम तो यहां पर सोकर मैं उठी थी जस्ट पांच साड़े पांच हो रहे थे तो लंच वगरा के बाद मैंने बैलकनी का गेट खोला बाहर देखा थोड़ा सा खड़ी हुवी बैलकनी में तो अच्छा लगता है क्योंकि शाम का टाइम में नीचे बच्चे वगरा खेलते रहते हैं और यहां पर थोड़े से प्लांट्स वगरा को भी देख लेती हूँ चाहे मिल जाएंगे तो यहां पर देखो कैसे वबाती ले रही हूँ मैं तो मैंने सुचा कि चलो भई सोकर उठने के बाद बस तलब लगती है चाई की तो मैंने फटाक से फ्रिज खोला दूद निकाला और अब चारी हूँ अपने लिए चाई बनाने के लिए तो हस्बंड आये सारा कुछ क्लीन करके ही मैं सोई थी यहां पर चीनी और चैपती मैंने डाल दिया है अद्रक को भी हलका सा क्रश कर लिया है और इसे डाल दूँगी अब जब तक यह दीमी दीमी आज पर बनती रहेगी मैं थोड़ सा बैलकनी में फिर से बैठोंगी मुबाइल वगरा तो यहां पर पांच मिनट बाद मेरी चाय बन गी थी चार पांच मिनट मैं उसे खौलाती हूं अच्छे से उसके बाद यहां पर आगी थी अपना चाय लेका और थोड़ सा अपना जो मी टाइम है वह इंजॉय कर लेती हूं इवनिंग के टाइम पर बैलकनी में जो मेरा ब व्लॉग अच्छा लगा होगा आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करना और मिलते हैं आपसे निक्स्ट व्लॉग में किसी नहीं रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक केर लव यू आल एंड लव यूरसेल always, bye-bye!